तुकम नाराण यादर भाण सभापती महोदे सभापती महोदे ये जुड़ा हुआ है हमारे हमारे अतीत और इतिहास के साथ और वो अतीत आतिहास को हमें समझना चाहिए मैं केबल दो चार पंती उद्धरन दे करके अपनी बात को समप्त करूँगा तो उसके कितने भयंकर परिनाम होते हैं आखिर इतिहास है किया यह है अतीत का बोध जो कुछ पहले हो चुका है उसको किस ढ़ंग से समझते हैं अधूरा, पूरा, गलत, सही इतिहास है अतीत का बोध और अतीत का बोध भविष्य और बर्तमान का निढवाता भी हुआ करता है अगर गलत समझते हैं तो गलत ढ़ंसे बर्तमान और भविष्य बनता है और खास तोर से मैं एक छोटी सी मिसाल देकर बताता हूँ यह इसी भारती इतिहास की आलोचना लोक सभाबाद इवाद 26 मार्च 1966 डाक्टर राम अन्नुह लोहिया ने संसद में इसी तरह से रखा था क्योंकि युवे ने उसके के दौरा एक हिंदुस्तान का इतिहास दुनिया का इतिहास लिखा गया था उसमें रूसी एक बिद्वान ने लिख दिया था कि कविता का उदगम चीन से हुआ उसी पर डाक्टर लोहियाने संसद में बहांशेरी थी और सरपली डाक्टर राधा कृष्णन में राधा कृष्णन उस समय उसमें सदस थे तो मैं फिर कहना चाहता हूं कि इतिहास की गलती को नहम दूरावे सदन में और हमारे साथ जो वो गीता है गीता किसी धर्म का नहीं है जब हम बढ़ते हैं और ग्यान के बारे में कहते तो येखी असलोक से वो संपुन प्रकट हो जाता है जो संपुन ग्यानम गेयम ग्यान गम्यम हिर्दी सर्वस्या विष्ठितम जो संपुन ग्यानम गेयम ग्यान गम्यम है न वो किसी धर्म का है न किसी एक संस्कृति का है न किसी एक जात का है न एक किसी समाज का है जो समग्र रूप से ब्यक्ति धर्म मानब धर्म समाज धर्म राष्ट धर्म संपूर्ण धर्म की व्यक्षा उस जुद्ध भूमी में हुई है और यह भारत की ही परंपरा है कि जुद्ध के भूमी में भी धर्म को काबे में गाया गया है गीत में गाया गया है और उस गीता को अगर कोई कह दे कि वह संप्रदाइक है वह कट्रपंथी है वह किसी धर्व विशेशका की विशेशका है तो वह गीता का यपमान नहीं है बलकि यह मानबता का यपमान है यह संपुन स्रिष्टी का यपमान है यह संपुन मानब जाती का यपमान है और कृष्ण का यपमान सोला कला पूर्ण परब्रम्ह परमिस्वर के रूप में जिनको हम मानते हैं और अंतिम प्रार्थना ये करूंगा कि पस्सिम द्वारिका है और पूरब काम रूप है कृष्ण की जात्रा द्वारिका से काम रूप तक जाती है अर्थात क्रिशनी ने भारत की पस्मी सीमा का निर्धारन द्वारिका में किया था अब पूर्मी सीमा का निर्धारन कामुर्ग में किया था पूरब और पस्म के भारत के भुगोल भारत की इतिहाज भारत की संस्कृति भारत की सभ्यता भारत की लोकमानेता लोकभासा लोक संस्कृति लोक कला की आधार सिला जिसने रखी थी उसके उस गीता को अगर कोई कहदेजी सामप्रदाइक है तो हम कभी मानने के लिए तयार नहीं होंगे यह संपून भारत का नहीं मानता का अप्मान है इसलिए सरका सदन से के वर एक राइन में हम यह प्रस्ताव पास क करें कि गीता के यह जो कोच्पी गीता के संबंध में रूस में हुआ है हम उसकी निंदा करते हैं और हम गीता का पुन रुक से संबान करते हैं इस पर सरकार की का बक्त भी आना चाहिए तल्ले बाद शर्द्याना चाहिए